कच्छों के अंडे से जब बच्चे निकलते हैं तो उने कई खतरनात मुश्किलों का सामना करना पड़ता है दरसल जब एक मादा कच्छों अंडे देने वाली होती है तो वो समुद्र किनारे आ जाती है और रेत में गट्टा बनाकर उसमें अंडे देती है आपको बता दे कि मादा कच्छों एक बार में करीब 80 से सौंडे देती है अंडे देने के बाद मादा कच्छों उने रेत से ढखकर समुद्र में वापस चली जाती है जो कि दोबारा कभी भी अपने अंडों को देखने के लिए वापस नहीं आती फिर 60 से 70 दिन के बाद अंडों से बच्चे बाहर निकलाते हैं और इसके बाद ही शुरू होती है इनकी मुश्किलें क्यूंकि रेत के नीचे दबे होने के कारण 60 परसेंट बच्चे रेत से बाहर नहीं आ पाते और वहीं दबकर मर जाते हैं इसमें केवल 40% बच्चे बच्च पाते हैं और ये बच्चे हुए बच्चे समुद्र की तरफ बढ़ने लगते हैं और वही नजरें गड़ाए बैठे रहते हैं आस्मान की खतरनाक शिकारी बाज और गिद जो कि इन कच्छों की धीमी चाल के कारण इन्हें अपना शिकार बना लेते हैं जिसके बाद केवल 20% कच्चों ही समुद्र तक पहुँच पाते हैं और जिन्दा बच पाते हैं वैसे कि आपने कभी कच्चों कुछ हुआ है कमेंट करके जरूर बताना